हम दोजुलाई की घटना के बाद बहुत ही बिठित हैं, उमें विश्वास है, जो भी उपद्रवकारी हैं, वो बक्से नहीं जाएंगे कमेटी के महापुर्शों से ये प्राथना की है कि दिवंगत आत्माव के परिजनों के साथ जीवन परियंत अन्मंध हैं से अड़े रहने का आग्रह किया है, नाराइन शाकार हरकी शम्फूंद माण में कदाशदा के लिए जजकार हैं, हम दोजलाई की घटना के बाद बहुत ही बिठित हैं, प्रभू हमें बस शंगत को इस दुख की घड़ी में घड़ी से उबरने की शक्ती दें, शबी शाशन एवं प्रशाशन पर भरोशा बनाई रखें, हमें विश्वास है, जो भी उपद्रवकारी, उपद्रवकारी हैं, वो भक्षे नहीं जाएंगे, हमने अपने बकील डाक्तर विपी शिंग जी के माध्यम से कमेटी के महापुरसों से ये प्राथना की है के डिवंगत, आत्माव के परिजनों, एबम, इलाजुरत, घायलों, के साथ जीवन पर्यंत, थन्मन धन से खड़े रहने का आग्रह किया है, जिसको शवी ने माना भी है, शवी इस जिम्मेदारी को निवाभी रहे है, शवी महमंत का सहरा न छोड़ें, बर्तमान समय में बही माध्यम है, सवी को सदमती और सदवुद्धी राथ होने की इच्छा रखते हैं, नाराण शाकार हरकी, शंकून बे महंड में शदा सदा के लिए जज़ेंगे।